सवाल सिंध पर अंग्रेजों ने कब्जा कर लिया था। ए 1843, बी 1845, सी अठारह सौ उनचास, डी अठारह सौ चौवन। सही उत्तर है ए 1843। सवाल बघाट रियासत को अंग्रेजों के साथ मिला लिया गया था। ए 1848, बी 1850, सी अठारह सौ बावन, डी अठारह सौ तिरपन। सही उत्तर है बी 1850। सवाल निम्नलिखित में से कौन अवध में ब्रिटिश अधिराज्य में विलय के समय ब्रिटिश निवास था? A James Outram, B W H Sleeman, C Bishop R Heber, D सामान्य कम। सही उत्तर है ए जेम्स आउट्रम। सवाल भारत में प्रथम रेलवे की स्थापना किसके काल में हुई थी? A Lord Dalhousie, B Lord Curzon, C Lord Wellesley, D Lord Lytton. सही उत्तर है ए लॉर्ड डलहौजी। सवाल भारत में पहली रेलवे लाइन किसके बीच खोली गई थी? ए हावड़ा और सेरामपुर, बी बॉम्बे और ठाणे, सी मद्रास और गुंटूर, डी दिल्ली और आगरा। सही उत्तर है बी बॉम्बे और ठाणे। सवाल भारत में पहली रेलवे लाइन किस वर्ष शुरू हुई थी? ए अठारह सौ तिरपन, बी अठारह सौ पचास, सी अठारह सौ चालीस, डी अठारह सौ नब्बे। सही उत्तर है ए अठारह सौ तिरपन। सवाल भारत में पहली रेल सेवा किस कंपनी ने शुरू की थी? ए पूर्वी रेलवे, बी महान भारतीय प्रायद्वीप railway, C Madras railway, D Awadh Tirhut railway. सही उत्तर है बी महान भारतीय प्रायद्वीप रेलवे। सवाल ब्रिटिश भारतीय क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार किसके समय हुआ था? A Dufferin, B Dalhousie, C Lytton, D Curzon.
सही उत्तर है बी डलहौजी। सवाल लोक निर्माण विभाग की स्थापना 1845, 1855 में किसके द्वारा की गई थी? A Lord Dalhousie, B Lord Cornwallis, C George Auckland, D Warren Hastings. सही उत्तर है ए लॉर्ड डलहौजी। सवाल विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासनकाल में लागू किया गया था? A Lord Dalhousie, B Lord Canning, C Sir Henry Hardinge, D Lord Lawrence. सही उत्तर है बी लॉर्ड कैनिंग।